नमस्कार किसान साथियों F2DF mobile app और F2DF website आप आज आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो बना के लेके आई है। देखिए, अगर एक पशुपालक भाई है, वो पशु पाल रहा है तो उसके दिमाग में एक ही बात होती है कि कैसे भी दूध का उत्पादन बढ़ सके और उससे वो मुनाफा कमा सके कहीं ना कहीं। और आज के वक्त में सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, जब पशु का जो एक पशुपालक भाई है उसका पशु अच्छा दूध का उत्पादन ना दे पाए। अब पहले आपको समझना पड़ेगा कि ऐसा क्यों होता है। देखिए, जब हमारा पशु ब्याता है, ब्याने के बाद क्या होता है, जब वो प्लेजेंटा जेर डालता है तो कई बार ऐसा होता है कि वो पूरी जेर नहीं डाल पाता। अगर पशु के शरीर के अंदर जेर रहती है तो वो जहर इन्फेक्शन पैदा कर देती है, जिससे कहीं ना कहीं सबसे बड़ा नुकसान पशु को यही होता है कि उसका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और दूध का उत्पादन गिरता है कहीं ना कहीं। और हमारे पशुपालक भाई कहीं ना कहीं ये गलती भी कर देते हैं कि वो पशु के अंदर से हाथ से जेर निकलवाते हैं डॉक्टर को बुला करके, जो सबसे गलत तरीका है। मैं आप, मैं सभी को एक बात बोल रहा हूँ कि कभी भी हाथ से जेर न निकलवाएं, क्योंकि हाथ से जेर निकलवाएंगे तो पशु के अंदर इन्फेक्शन रहता है। और दूसरी बात, पशु की पूरी जेर बाहर नहीं निकल पाती। सबसे बड़ी, आप जेर बोल सकते हो, आप प्लेजेंटा बोल सकते हो, वो पूरी नहीं निकल पाती। अगर पूरी नहीं निकल पाएगी तो कहीं ना कहीं उसके अंदर, शरीर के अंदर ही रहेगी, जो इन्फेक्शन पैदा करेगी। और अगर जेर का थोड़ा सा भी टुकड़ा अगर पशु के अंदर जो मैला है उसका, वो उसके शरीर के, उसकी बच्चेदानी के अंदर रह गया, उसके शरीर के अंदर रह गया है, तो वो कहीं ना कहीं इन्फेक्शन पैदा करेगा। बच्चेदानी के अंदर इन्फेक्शन होगा तो उससे आपका पशु जो है वो हीट में नहीं आएगा और रिपीटर होगा। और बहुत सारे पशुपालक भाई ये गलती करते हैं, हाथ से जेर निकलवाते हैं। तो हाथ से जेर मत निकलवाइएगा। उसका रीज़न क्या, देखिए पशु के जो बच्चेदानी है उसके अंदर क्या होता है, जेर जो है वो चिपकी हुई होती है, एक तरह सिलाई की तरह चिपकी हुई होती है। अगर आप उसको हाथ से निकलवाएंगे तो उससे क्या होगा, कहीं ना कहीं आप खुद देखिएगा, जो हमारी शर्ट है अगर आप उसको ज़ोर से खींचेंगे तो ये क्या है, ये फट सकती है। लेकिन अगर आप इसकी सिलाई को धीरे धीरे उधेड़ेंगे तो ये कहीं ना कहीं कपड़ा भी दोबारा यूज हो सकता है। मतलब पशु के शरीर के अंदर यही होता है, अगर आप हाथ से जेर निकलवाते हो तो वो खुलती नहीं है, वो टूट जाती है, उसके टुकड़े पशु के शरीर के अंदर रहते हैं। इसलिए सबसे पहली चीज़, कभी हाथ से जेर न निकलवाइएगा। पशु ने बच्चा दिया है तो वेट कीजिएगा थोड़ा, ओके। अब उसके बाद देखिए, जैसे ही पशु ने बच्चा दिया तो वो दो तीन घंटे के अंदर जेर डाल देता है, खुद से जेर डालता है, सबसे अच्छी बात है। अगर वो खुद से जेर ना डाल पाए तो कुछ ऐसे नुस्खे हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। हमारे बड़े बुजुर्ग पहले डॉक्टर नहीं होते थे, तब वो घरेलू नुस्खे ही यूज़ करते थे, जिससे पशु को डायरेक्ट फ़ायदा होता था। उससे क्या होगा कि पशु के अंदर दवाइयों से केमिकल नहीं जाएगा, पहली चीज़। और उसके बाद कहीं ना कहीं आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जो पशु के शरीर के ऊपर कोई नुकसान नहीं करती। अब आपको सबसे पहले क्या ध्यान रखना है, अगर पशु जेर न डाले तो कुछ नुस्खे हैं जो हम आपको बता रहे हैं। पहला नुस्खा, आप क्या कर सकते हो, जो बेरी होती है, ठीक है, बेरी के पत्ते या फिर बेरी की टहनी लीजिएगा, उसके सूखे पत्ते अगर आपके पास हैं, सूखे पत्ते और टहनी लीजिएगा और उसको जला दीजिएगा, उसकी राख को यूज़ कीजिएगा। उसकी राख 50 ग्राम बेरी के पत्तों की राख लीजिएगा, उसके बाद एक दो लीटर पानी के अंदर वो राख डाल करके उसके अंदर डेढ़ सौ ग्राम गुड़ डाल के उसकी ओटी बना दीजिएगा। मतलब उसे गर्म कीजिएगा, जब वो ओटी बन जाएगी तो उसे छान करके अपने पशु को पिलाइएगा। आप देखेंगे कि दो तीन घंटे के अंदर आपका पशु जेर डाल देगा। पहला तरीका ये था। दूसरा तरीका, अगर आप ये नहीं कर सकते तो बड़, आपके आसपास जो बड़ का वृक्ष होगा कोई ना कोई, बड़ के सूखे पत्ते, 200 ग्राम बड़ के सूखे पत्ते लीजिएगा, उसको जला दीजिएगा। उसकी राख जो है, ओके, जब वो राख बची है उस राख को दो लीटर पानी के अंदर मिलाइएगा, उसमें डेढ़ सौ ग्राम गुड़ मिलाइएगा, उसे गर्म कीजिएगा, उसकी ओटी बना दीजिएगा और उस ओटी को छान करके अपने पशु को पिलाइएगा। आप देखेंगे दो तीन घंटे के अंदर पशु आपका जेर खुद डाल देगा। अगर ऐसा नहीं हो सकता तो हमारे घरों के अंदर जो औषधि होती है, कई हमारे घरों के अंदर जो हम आ, मसाले यूज़ करते हैं, उससे भी आप अपने पशु का इलाज कर सकते हो। उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप 20 ग्राम अजवाइन लीजिएगा, उसके बाद 20 ग्राम आप हल्दी लीजिएगा और 20 ग्राम सौंठ, जो सूखा अदरक है उसे सौंठ बोलते हैं, उसे लीजिएगा, उसे पानी में गर्म कीजिएगा, ओके, एक लीटर पानी लीजिएगा, उसके अंदर डाल के गर्म कीजिएगा। जब आपका पानी 500 ग्राम तक बच जाए, उसके बाद उसके अंदर थोड़ा गुड़ डाल करके अपने पशु को पिलाइएगा। आप देखेंगे आपका पशु है वो बहुत जल्द जेर डाल देगा। एक चीज़ देखिएगा, आपने ये तरीका कर लिया, इन तीनों में से कोई भी एक तरीका कर लिया, लेकिन उसके बाद भी आपके पशु ने अगर जेर नहीं डाली है तब क्या होगा? तब उसके बाद हम आपको बता रहे हैं, देखिए आप एलोपैथी की तरफ मत जाइएगा, क्योंकि एलोपैथी से डायरेक्ट आपके शरीर के, पशु के शरीर के अंदर रसायन जाते हैं जिसका नुकसान होता है। तब आप होम्योपैथी की तरफ जा सकते हो। एक दवाई होती है यूट्राजीन, उस दवाई को लेके आइएगा, बहुत सस्ती आती है ये, 20 से 30 रुपए की एक, एक जो छोटी शीशी आएगी, 20 से 30 रुपए की आएगी। तो वो आप अपने पशु के जीभ के ऊपर 10 बूंद डालिएगा बस, ओके, या फिर किसी पानी के अंदर उसको डाल के मिला के उसके अपने पशु को पिला सकते हो। सिर्फ 10 बूंद आप डालेंगे उस होम्योपैथी की दवाई की, यूट्राजीन की, तो आप देखेंगे आपने पहला नुस्खा यूज़ किया, जो हमने पहले तीन तरीके बताए थे वो यूज़ किया, तब भी पशु ने देर नहीं डाली, तो आप इसको यूज़ करना। पहले भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ट्राई करना कि अंत में अगर आपके पास कोई दूसरा रास्ता ना बचा तब उसको यूज़ कर सकते हो। इस बात की गारंटी दे रहे हैं हम कि अगर आपने यूट्राजीन को यूज़ किया है, यूट्राजीन की 10 बूंद सिर्फ अपने पशु के जीभ के ऊपर डालिएगा, उसके बाद आप एक एक दो दो घंटे के बाद ही डाल सकते हो, तो आप देखेंगे कि बहुत जल्द आपका पशु है वो जेर डाल देगा, उसके अंदर की सारी सफाई हो जाएगी, उसकी जो अंदर जितने भी जिसका मैला होगा, जितना भी पशु के अंदर का बच्चेदानी के अंदर मैला, वो सब बाहर निकल जाएगा और जेर डाल देगा। तो उससे आपका पशु का स्वास्थ्य है वो हमेशा के लिए सही रहेगा। जितने भी पशु बीमार होते हैं, चाहे उन्हें कोई भी प्रॉब्लम हो, खाना कम कर देते हैं, रिपीटर होते हैं, हीट में समय पे नहीं आते हैं, उसका सिर्फ यही रीज़न है कि उनकी बच्चेदानी की सफाई नहीं हो पाती। और आप बाद में ये भी ध्यान रखिएगा कि जब जेर डाल दी है उसके बाद आप जो ओटी दे रहे हो, उसके बाद उसमें थोड़ी हल्दी ज़रूर मिलाइएगा। हल्दी जो है वो एंटीसेप्टिक का काम करती है। आपके पशु के शरीर के अंदर जितने भी इन्फेक्शन वगैरह होंगे उनको सही कर देगी, आपका पशु स्वस्थ रहेगा, स्वस्थ रहेगा, दूध का उत्पादन अच्छा देगा और जिससे आपको फ़ायदा होगा। हमारा उद्देश्य सिर्फ यही है कि एक किसान भाई की नॉलेज से हमारे बड़े, हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं उनकी नॉलेज से दूसरे किसान भाई को फ़ायदा पहुंच सके। बस वो रासायनिक चीज़ों से दूर रहे, उसका पशु जो है वो रासायनिक चीज़ों से, जहर से मुक्त रहे और अच्छा दूध का उत्पादन दे, क्योंकि वही दूध आप कंज्यूम कर रहे हो। इसी का ध्यान रखिएगा, हमारा उद्देश्य यही है बस। अगर आपको किसी महत्वपूर्ण विषय पे कोई भी इंटरेस्टिंग टॉपिक जो आपको लग रहा हो, जो आपके लिए ज़रूरी हो, हमें लिखेगा, उसके ऊपर हम वीडियो बना के आप तक पहुंचाएंगे ताकि आपका फ़ायदा हो सके। हमारे साथ ऐसे जुड़िए रहिएगा, हमें ऐसे प्यार देते रहिएगा। धन्यवाद।